So the market price of a clock is Rs.3200. It is to be sold at Rs.2448 at two successive discount. So if the first discount is 10%, then the second discount is, देखो यह से traditional method से हम solve ला करके, एक simple logical way में solve करेंगे. तो माल लेते हैं कि clock का price कितना? At Rs.3200 है. ठीक है? कितना price है? Rs.3200 अभी price है. तो हमने क्या किया? इसको हमने बेचा 2448 में. तो हमने 2 discount दिये. एक तो 10% को तो बताओ, second discount हमने कितने का दिया होगा? तो पहले हम 10% का discount दे रहेते हैं. 10% का अगर हम discount देते हैं, तो अब यह कितना? 2880 हो जाएगा. योगि इसमें से अगर हम क्या करेंगे? 320 subtract कर देंगे. 10% का discount दिये तो 320 subtract हो गया. अब यहाँ पर again हम क्या करेंगे? यहाँ पर again हम X% का discount देंगे. और X% का discount देने के पाद इसकी price हो जाएगी 2448. अब हम यह निकाल लें कि कितने percent का हमने discount दिया है? तो यह हम कैसे check करेंगे? तो इन दोनों के बीच में difference कितना है? तो difference है 432 का. तो 432 कितना percent है? किसका 2880 का. युकि इसी price पे तो discount मिलिया है into 100. तो इसको अगर हम solve करते हैं तो इसको cancel करते हैं तो यह finally कितना आएगा? पिस zero से यह zero cancel हो जाएगी और इसको अगर हम solve करते हैं तो finally हमारा answer आता है 15%.